शादी तयारी के लड़ियां तमाम कॉस्मेटिक्स ट्रीटमेंट्स और प्रोडक्ट अजमाती हैं लेकिन नेश्रल ग्लो फिर भी नहीं आपाता यहां हम आपको बता रहे हैं ऐसे जूस जो आपके चेरे को कुदरती तौर पर निखारेंगे आमतौर पर जूस को सेहत से जोड़कर देखा जाता है लेकिन इनको पीने से रूप में निखार आता है पहले नमबर पर है गाजर का जूस अगर आपने यह तेक कर लिया है कि आप चाहिए जो हो जाए अपनी तवचा पर निखार लाना ही है तो आपको गाजर का जूस बहुत फाइदे मन्द हो सकता है गाजर न परियापत मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है जो तवचा के लिए फायदे मन्द है हर रोज एक गाजर का जूस के सेवन से बलती उमर के लच्छड का मज़र आते हैं और तवचा पर निखार आता है इसके लावा यह वजन कम करने में भी मतदगार है दूसरे नमबर पर आता है पालक का जूस सुबा की काफी की जगा पालक का जूस पी है इससे तवचा पर मौझूद बारीक लकीरे दाग धबे दूर हो जाते हैं और तवचा चमकती है तीसरे नमबर पर आता है टमाटर का जूस टमाटर तो एंटी आक्सीजन का खजाना है जो तवचा को हमेशा जवान बनाए रखता है टमाटर का जूस पीने से टैनिंग की समस्या महासों की समस्या और तवचा से जुड़ी दूसरी परिशानिया दूर रहती है खीरे का जूस तवचा को हाइडरेट करने के लिए खीरे का जूस सबसे अच्छा है यह शरीड से विशाले पदार्त को दूर करने में मुदद करता है पांचमे नमबर पर है ब्रॉकली का जूस फाइबर से भरे इस जूस में विटामिन सी की परियाप्त मात्रा पाई जाती है हर रोज ब्रॉकली का जूस पीने से स्वास्त से जुड़े कई लाव आपको महसूस होंगे तक गोबी का जूस विटामिन सी से भरपूर होता है इसके लावा इसमें बीटा कैरोटीन भी पाये जाता है या तवचा को कोमल मुलाइम और जवान बनाए रखता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें थन्यावाद